Hello guys, welcome to our channel. तो आज का सबसे बड़ा क्वेश्चन गाइज, क्या मार्केट 20,800 को लेवल को सरवाइव करेगा या उसके ऊपर जाकर अपना क्लोजिंग देगा? 21,000 के पास आसपास हम लोग को मार्केट देखने को मिलेगा कुछ दिनों में, या फिर वापस से मार्केट गिरकर आपका 20,000 के पास आने वाला है? इन तीनों क्वेश्चन का आंसर आज गाइज आपको इस वीडियो में देखने को मिलने वाला है। तो वीडियो में एंड तक जरूर बने रहें, हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक कर लें। तो चलिए गाइज हम अपना एनालिसिस स्टार्ट करते हैं। पहले मंथली चार्ट से स्टार्ट करते हैं। तो आपको क्लियरली यहाँ पर दिख रहा है गाइज, जो कोविड का टाइम था कितना बड़ा फॉल हुआ था, उसके बाद से जो मार्केट रिकवर किया, उसके बाद से मार्केट कंटिन्यूसली अपर ट्रेंड में चला है और अच्छा खासा अप ट्रेंड में चला है। बहुत बार मार्केट जो है साइडवेज हुआ है, उसके बाद साइडवेज रेंज का ब्रेकआउट होने के बाद भी गाइस देख सकते हो आपने, इस रेंज का ब्रेकआउट होने के बाद भी कितना अच्छा रैली दिया मार्केट ने अप ट्रेंड में। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो कंटिन्यूसली आपको पता चलेगा प्राइस हायर हाइज बनाते हुए जा रहा है गाइस, ठीक है। एक अप ट्रेंड का इंडिकेशन होता है प्राइस एक्शन। तो अगर आप यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करके दिखाता हूँ मैं गाइस, अगर आप देखोगे तो अगर इस कहीं पर हम लोग लाइन ड्रॉ करेंगे, ठीक है, अगर इस कहीं पर अगर अपन लाइन ड्रॉ करके देखेंगे ना गाइस, तो मार्केट में अभी भी आपको क्लियरली दिख रहा है कि मार्केट में अभी भी पोटेंशियल बचा हुआ है ऊपर जाने का, क्योंकि अभी मार्केट में इतना गैप खाली है। तो हो सकता है मार्केट इस गैप को फिल करने के लिए वापस से क्या करे ना, यहाँ से एक अप ट्रेंड ले, यहाँ पर इस कहीं पे लेवल पर आए और वापस एक बार करेक्शन ले, क्योंकि मार्केट को करेक्शन लेना ज़रूरी है। हर बार आप देख रहे हो कि मार्केट यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर करेक्शन लेता है, तो एक बार हो सकता है फिर से करेक्शन ले और हम लोग वापस एक बीस हज़ार पाँच सौ, बीस हज़ार छः सौ के पास, नहीं तो बीस हज़ार एक सौ के पास लेवल के पास मार्केट आए वापस से। तो चलिए गाइस देख लेते हैं इंपॉर्टेंट लेवल कौन कौन सा होने वाला है हम लोग के लिए। तो सबसे पहले अगर मंथली चार्ट से एनालाइज करेंगे हम लोग, तो एक मार्केट का क्लोजिंग हम लोग का यहाँ पर मिला है, ठीक है, एक बड़ा कैंडल से, तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट लेवल बनता है बीस हज़ार एक सौ चालीस के आसपास, और मार्केट लगभग यहाँ तक अगर फॉल आता है ऊपर से तो इसके अक्रॉस मार्केट आपको देखने को मिल सकता है मंथली चार्ट के हिसाब से। अगर आप वीकली चार्ट के हिसाब से एनालाइज करोगे तो गाइज देख सकते हो गाइज ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है, और यहाँ पर इस इंपॉर्टेंट लेवल का ब्रेकआउट होने के बाद ही गाइज देख सकते हो कितना बड़ा गैप अप यहाँ से खुला है। इस इंपॉर्टेंट लेवल का ब्रेकआउट हुआ और मार्केट यहाँ पर आ चुका है गाइज। तो ये इंपॉर्टेंट लेवल है गाइज, बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है, इसको अपना ध्यान में रखना है ट्रेडिंग करने टाइम या ट्रेड लेने टाइम, इस लेवल का आपको ध्यान में देना है। अगर आप वीकली चार्ट को भी देखते हो गाइज तो आपको क्लियरली यहाँ से इंडिकेशन दिख रहा है, यहाँ से मार्केट पहले तो यहाँ पर एक डाउन ट्रेंड में आया, तो same channel pattern lower lows लगाते हुए, और जो प्राइस है गाइज यहाँ से अगर ऊपर गया तो यहाँ पर भी सेम गाइज अप ट्रेंड में हाई राइज लगाते हुए ऊपर जा रहा है। और हो सकता है पॉसिबल ये भी हो सकता है कि कंटिन्यूसली ये हाई राइज अपना कंटिन्यू रखे, बट जो कि यहाँ पर आपको गैप दिख रहा है इसको फिल करके, इस गैप को फिल करके इक्कीस हज़ार लेवल वाले गैप को फिल करके मार्केट हो सकता है एक बार करेक्ट करें और कुछ टाइम के लिए थोड़ा सा साइडवेज हो जाए, या मार्केट हल्का सा और नीचे आए और वापस एक ट्रेंड स्टार्ट करके बीस हज़ार इक्कीस हज़ार लेवल को तोड़ के एक नया ट्रेंड में आ जाए।
होने का तो गाइस कुछ भी हो सकता है, बट हम लोग को इंपॉर्टेंट लेवल और मार्केट का डायरेक्शन ट्रेंड को इंडिकेट करना, उसका ट्रेंड खोजना और उसके हिसाब से ट्रेड करना है गाइस। अगर आप वीकली चार्ट देखोगे और वीकली चार्ट के हिसाब से भी गाइस आपका यही लेवल बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और एक इस कैंडल का जो वीक निकला हुआ है इसके आसपास एक ये लेवल 20,500 के आसपास का लेवल भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप डेली चार्ट को एनालाइज करो गाइस तो देख सकते हो 20,100 और 20,510 के लेवल को मार्केट ने रिस्पेक्ट किया है और उसके आसपास ही कैंडल क्लोज किया, उसके ब्रेकआउट के बाद ही बहुत खतरनाक वाला रैली मिला गाइस। तो हो सकता है मार्केट के पास अभी बहुत सारा जगह है। और यहाँ पर आप देखो डेली चार्ट भी अगर आप एनालाइज करोगे तो देखो प्राइस कितने साल से निफ्टी जो अपना अप ट्रेंड में है, ठीक है। अगर इसके बाद देखो एक बार यहाँ पर आप देख ही सकते हो, जैसे कि अभी मार्केट में कुछ टाइम से डाउन ट्रेंड आया हुआ था, ठीक है, देख सकते हो। क्यों? क्योंकि मार्केट अपने रेजिस्टेंस से नीचे आ रहा था सपोर्ट के पास, और जब मार्केट वापस से सपोर्ट के पास आ गया तो मार्केट वापस से अपने रेजिस्टेंस के पास जाने का ट्राई कर रहा और एक अच्छा बुल ट्रेंड में मार्केट जाने का ट्राई कर रहा है गाइस। तो ये रैली कंटिन्यू हो सकता है, वापस से मार्केट आपको 21,000 के पास देखने को मिल सकता है, ठीक है। उसके बाद हो सकता है मार्केट करेक्ट करे। तो चलिए हम लोग देख लेते हैं Important level कौन सा होने वाला है आपका डेली चार्ट के हिसाब से। तो डेली चार्ट के हिसाब से गाइज एक कैंडल का क्लोजिंग आपको यहाँ पर भी मिला, तो ये कैंडल भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, क्योंकि ऊपर से अगर प्राइस फॉल होगा तो इस कैंडल के आसपास आके आपको क्लोजिंग मिलेगा गाइस, ठीक है। यहाँ पर मार्केट कहीं ना कहीं सपोर्ट लेगा, फिर अगर इसको ब्रेक करता है तो मार्केट इस चीज़ को सपोर्ट करेगा, और अगर इसको भी ब्रेक करता है गाइस तो एक मार्केट इसको सपोर्ट करेगा और वापस से रेजिस्टेंस से फॉल करके मार्केट एक इस लेवल के आसपास आएगा और यहाँ से एक बार और पुल बैक लगाएगा और 21,000 के लेवल को भी तोड़ के मार्केट ऊपर जाने का ट्राई कर सकता है। तो अगर हम लोग को कल के ट्रेडिंग का सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ देखना है तो गाइज़ कल आप बुलिश होने का सोचो। क्यों? क्योंकि मार्केट में अगर आप यहाँ से एक और चैनल ड्रॉ करोगे, ठीक है, तो मार्केट आपको गाइज दिख सकता है, क्लियरली दिख रहा है कि मार्केट अभी भी अप ट्रेंड में है, बहुत अच्छा वाला अप ट्रेंड में गाइज है। यहाँ से एक और चैनल पैटर्न का ब्रेकआउट हुआ है साथ ही, तो मार्केट अभी भी यहाँ से गैप इतना खाली है गाइज, तो इसको मार्केट ज़रूर से ज़रूर फिल करेगा और एक बुल रन कल भी मार्केट में देखने को मिल सकता है और उसके बाद हल्का सा करेक्शन।